हेलो दोस्तों, मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, मैंने इससे पहले आप लोगों को कराया इंटीग्रेशन का Inverse function कराया था, ठीक। तो इंटीग्रेशन में ट्रिग्नोमेट्री का inverse function integration sine d x upon under root के अंदर नाइन माइनस सोलह एक्स स्क्वायर, ठीक। ये क्वेश्चन है, तो इसको सबसे पहले हम करेंगे कैसे, ठीक। तो ये क्या करते हैं, इसको सबसे पहले आपके पास ये हमने फार्मूला बताया है वन माइनस, ये फार्मूला आपके पास पता होना चाहिए। फार्मूला होता है integration one upon under root के अंदर one minus x square d x equal sine inverse x plus c, ये प्रूव कराया है, ठीक। तो ये प्रूव कराया, इसके अकॉर्डिंग इसको हम बनाते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए integration डी एक्स, तो यहाँ पे वन अपॉन सिक्सटीन कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर अंडर के अंदर थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे वन अपॉन फोर तो बाहर हो गया। अब इंटीग्रेशन इसका करेंगे, इंटीग्रेशन इस वाले की, ये तो एक्स हो गया, ये वन हो गया, ये तो क्या हो जाएगा देखिए sine inverse x upon three upon four plus c, तो इसको ऊपर कर देते हैं तो हो जाएगा यहाँ पे one upon four sine inverse three x upon four plus c, ठीक। आप लोगों को समझ में आया हो क्वेश्चंस कैसे, एकदम सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं Inverse function के। Integration three x x की power five one plus x twelve d x, ठीक। तो यहाँ पे एक्स की पावर ट्वेल्व है, एक्स की पावर ट्वेल्व यानी कि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिएगा इंटीग्रेशन एट थ्री एक्स की power five upon one plus one plus यहाँ पे लिखेंगे एक्स की पावर सिक्स का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक, समझ में आया। अब इसको टी मान लेंगे, एक्स की power six equal to t let, तो डी सिक्स एक्स की power five d x equal to d t, इसलिए एक्स की power five d x equal to d t upon six. उठा के वैल्यू रख दीजिएगा यहाँ पे, तो हम रख देते हैं, क्या हो जाएगा देखिए ये थ्री बाहर upon six integration d t upon one plus t square, यानी कि टू वन अपॉन, इसको ऐसे लिखिए वन अपॉन टू, ये हो जाएगा वन प्लस टेन का tan inverse t plus c, यानी कि one upon two टेन इनवर्स एक्स की पावर सिक्स प्लस सी। ठीक, समझ में आया? क्वेश्चन समझ में आ रहा है ना? फिर आगे चलते हैं, ऐसे क्वेश्चन एक इधर लेते हैं। क्वेश्चन हमारे पास एक क्वेश्चन ऐसे बन जाता है, integration ई की power x upon one plus e two x d x. ठीक, तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको ऐसे लिखते हैं, integration ई की power x d x upon one plus e की पावर एक्स का whole square d whole square. ठीक है, होल स्क्वायर हो गया। तो यहाँ पे ई की power x equal to t, तो इसलिए ई की power x d x equal to d t put कर देंगे यहाँ पे, तो क्या आ जाएगा integration d t upon one plus t square equal to same answer tan inverse t plus c, यानी कि टेन इनवर्स ई की power x plus c answer आ गया। ठीक, समझ में आ रहा है क्वेश्चंस? इसी कड़ी में क्वेश्चंस और आगे आपको लेके चलता हूँ, इसी कड़ी में क्वेश्चंस इसके आगे चलते हैं। integration x की power four plus three x square plus one d x. ठीक है, तो इसको सबसे पहले हम क्वेश्चन समझते हैं क्या करना, हम इसको क्या कर सकते हैं। देखिए, हम थोड़ा सा इसको अपने हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं। integration x की power four minus one plus four लिख दें upon x square plus one d x. ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं ना। अब इसमें क्या किया हमने, इसको अलग अलग कर दिया सेपरेट। देखिए integration x की power four minus one upon x square plus one, ठीक है, डी एक्स, इसको अलग कर दिया, plus four upon integration four upon x square plus one d x. ठीक है, समझ में आया। अब इसमें हमने रूल्स लगा दिया, ए प्लस बी वाला, a square plus a square minus b square equal to a plus b bracket में ए माइनस बी। ठीक है, यहाँ पे लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, integration x square plus one x square minus one upon x square plus one d x. ठीक, ये इसको फोर बाहर ले लिया तो ये हो जाएगा फोर टेन इनवर्स एक्स। ठीक है, अब इसमें देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचा तो ये क्या बचा, integration x square minus one d x plus four tan inverse x. इसमें इसका अलग अलग कर देंगे, हो जाएगा x cube upon three plus x plus four Tan inverse x plus c ये इक्वल टू, ठीक। तो आप लोगों को समझ में आया होगा, आसान क्वेश्चन है, इसी पैटर्न में क्वेश्चंस करते रहेंगे हम लोग, ठीक है। ये क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री के Inverse फंक्शन के क्वेश्चंस कर रहे हैं, Inverse फंक्शन में क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये Inverse फंक्शन इसलिए यहाँ पे इनवर्स के रूल्स आ जा रहे हैं, ठीक। तो आगे चलते हैं इसी फंक्शन में एक क्वेश्चंस और लेते हैं, ठीक। ये क्वेश्चंस कहलाता है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन आता है, भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, integration x square tan inverse x d x, ठीक। तो यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट सेकंड हमने बताया था आप लोगों को, ये फर्स्ट हो जाएगा, ये सेकंड हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए tan inverse x into x cube upon three minus integration first का one upon one plus x square into x cube upon three d x, ठीक है। अब यहाँ पे वन थ्री को बाहर ले लीजिएगा, integration x, यहाँ पे एक्स क्यूब कर लीजिए आगे थ्री, ठीक है, यहाँ पे ये थ्री, ठीक है, माइनस, अब इसमें क्या करेंगे, वन बाई थ्री बाहर, वन बाई थ्री, तो यहाँ पे क्या है x cube upon one plus x square, ठीक है, डी एक्स। अब इसमें देखिए आप लोगों को क्या करना है, इसको डिवाइड रूल लगा दीजिएगा, ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे डिवाइड रूल करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे इसे डिवाइड कर लीजिएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन से डिवाइड करेंगे, x cube plus x cube से डिवाइड करेंगे, तो यहाँ पे एक्स बाहर जाएगा, एक्स क्यूब प्लस एक्स, तो यहाँ पे माइनस, ये माइनस कैंसिल, तो यहाँ क्या बचेगा, तो यहाँ हमारे पास बच जाएगा integration, integration x three upon three tan inverse x minus one by three integration, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ब्रैकेट में x plus x upon one plus x square d x. Question हमने कर लिया, इसके आगे करते हैं, बराबर इसको लिखा x cube upon three tan inverse x. अब इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, पहले वन बाई थ्री यहाँ पे रहने दें, वन बाई थ्री ब्रैकेट में x square upon two plus इसका हो जाएगा लॉग वन बाई टू, ठीक, यहाँ पे टी मानेंगे तो ये हो जाएगा वन प्लस मॉड में x square plus c bracket close, ठीक। अब इसको अंदर भेज दीजिएगा वन बाई थ्री को, तो x three upon three tan inverse X minus one x two upon six plus one upon six log mod one plus x square plus c, ये आंसर आ गया आप लोगों को, ठीक। अंदर एक्स स्क्वायर अंडर रूट के अंदर एक्स क्यूब एक्स क्यूब, यहाँ पे लेट लेते हैं, लेट एक्स की power three upon two equal to t, इसका डिफरेंशियल करते हैं थ्री अपॉन टू एक्स की power one upon two d x equal to d t. अब इसको उधर ले जाते हैं, इस नंबर को ऊपर पुट कर देते हैं, ऊपर रखते हैं, तो देखिए क्या आ जाता है हमारे पास, इंटीग्रेशन ऊपर आ जाएगा ये टू अपॉन थ्री यहाँ पे डी टी ऊपर आ जाएगा, नीचे आएगा इसको, यहाँ पे इसको भी रखना, तो यहाँ पे इसको इसे लिख सकते हैं, देखिए ए की पावर टू की पावर टू की पावर टू माइनस टी की पावर स्क्वायर, ठीक। तो अब इसको हम लगा देंगे ए माइनस अंडर रूट के अंदर भी है, अंडर रूट लगाएंगे, ठीक, अंडर रूट, तो यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस साइन, तो यहाँ पे क्या हो जाता है देखिए two upon three sine inverse a यानी कि टी ऊपर टी अपॉन ए की power three upon two plus c, तो यहाँ पे टी की वैल्यू रख देंगे two upon three sine t की वैल्यू रखेंगे x three upon two upon a three upon two plus c, ये साइन इनवर्स, तो ये आपका आंसर हुआ, ठीक है। समझ में आया ना, नहीं समझ में आया फिर से बताएं। यहाँ पे हमने क्या किया, देखिए इस क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन को हमने यहाँ पे एक्स ऐसे लिखें, एक्स क्यूब को हम ऐसे लिख सकते हैं, देखिए को थ्री बाई टू लिख सकते हैं, ठीक है, लिख सकते हैं ना। तो ये नंबर हमारे पास क्या गया, इसको अंदर भेज दिया, ऐसे लिख लें, या एक्स थ्री अपॉइंट टू को होल स्क्वायर, अब इस वाले को हमने टी मान लिया, यानी कि एक्स की power three upon two equal to t, ये माना है ना यहाँ पे। अब इसके बाद इसका डिफरेंशियल किया, वैल्यू पुट कर दिया, आंसर आ गया, ठीक है। ये क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो टी मानते हैं उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। समझ आ रही बात। यहाँ पे जो हम क्वेश्चंस को पुट करेंगे, पुटअप के अनुसार क्वेश्चन को सॉल्व करना है, बिना पुटअप के क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, integration tan inverse x plus three का whole cube upon one plus x square d x, ठीक। ये क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, सबसे पहले ऊपर वाले को हम टी मान लेंगे, tan inverse x plus three equal to t, differential कर देंगे इसका, लेट मान के डिफरेंशियल करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए one upon one plus x square d x equal to d t. अब ये नंबर और ये उठा दे, हटा देंगे तो यहाँ पे होगा इंटीग्रेशन टी की पावर थ्री डी टी, ठीक। तो इसको इंटीग्रेशन कर दिया, डी की power four upon four plus c, value put कर दिया Tan inverse x plus three की power four upon four plus c, ठीक। I hope आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं, देखिएगा, नहीं आए पूछिएगा।